नमस्कार दोस्तों अब हम SBI के online banking के द्वारा आजबा application IPO के लिए कैसे करते हैं इसके बारे में जानेंगे SBI इंडिया का सबसे popular bank है और इसके द्वारा IPO apply करना बहुत ही आसान है आज हम जल्दी से उसके steps देख लेते हैं सबसे पहले आपको login करना है आपके online banking के main panel जब login ID password डाल के आप अंदर आते हैं तो आपको जाना है e-services पे e-services में आपको left-hand side में एक section दिखेगा इस section में आपको जाना है DMAT and asba services पे जी हां DMAT में आपके shares आते हैं और asba गा application है जैसे ही मैं क्लिक करता हूं तो इसमें अलग-अलग option मेरे को दिखाई देते हैं जिसमें से DMAT sorry asba services IPO में IPO equity section पे आप जा सकते हैं debt यानि की bonds उसमें जाने की ज़रूद नहीं हम shares के लिए apply कर रहे हैं तो है form पे जहां पे आपको मिलेंगी options कौन-कौन से IPOs available है इस वक्त तो SIS security और coaching shipyard डोनों इस वक्त open है तो मैं select कर रहा हूं coaching shipyard का यह कोई recommendation नहीं है यह सिर्फ education purpose के लिए हमने video बनाया है आप अपना खुद research करने के बाद ही किसी IPO में invest करें आपके IPO के profits और losses के लिए आप खुद जिम्यदार होंगे इस video के और आप सिर्फ education के लिए देखें तो जब मैं उस radio बटन पर click करता हूं उसके बाद go पर click करता हूं तो यह मुझे सीधा ले जाता है एक और undertaking बाई आजबा investor कम bidder and account holder वाले section पर इसको आपको पढ़ लेना है और फिर accept करना है कुछ terms and conditions और important notices आपको उसमें जानने को मिलेंगे अब हम आ चुके हैं IPO equity के proper आजबा form पर जहांपे company के details issue open date minimum bid quantity यानि कि कितने number of shares एक lot में रहेंगे इसके बारे में आपको पता चलता है और इसी के नीचे आता है आपका details डालने का section उसमें आपको category पहले सिलेक करनी है individual की उसके बाद select registered application applicant पर क्लिक कर दीजिए अगर आपने अपना अप्लिकेशन को आप्लिकंट को रेजिस्टर नहीं किया है तो आप उसके नीचे वाले section पर जहांपे लिखा है if you have not added any applicant please click here इस पर क्लिक कीजिए इस पर क्लिक करते ही वह आपको एक form पर ले जाएगा सबसे पहले इसमें डालना है आपको profile password प्रोफाइल पासवर्ड डाल लेता हूं पहले प्रोफाइल पासवर्ड डालते ही आपको एक ऐसे section पर ले जाता है जहां पर आपको अपने details जालनी ही जैसे की नाम पूरा नाम pan number pan confirm करना है साथ में सेलेक करना है NSDL या CDSL पर है उस पर क्लिक करते हैं आपको आपका dp id, client id और nickname ये nickname एक shortcut होगा जिसके तुरू आप आसानी से हर बार IPO को apply कर सकते हैं ये एक बार transaction होने के बाद आप वापिस अपने IPO form पर जा सकते हैं फिलाल के लिए मैं इसे cancel कर देता हूं क्योंकि हमारा ज अब नीचे ध्यान से देखिए bid 1 पे क्लिक कीजिए और quantity जालेजिए 30, bid at cutoff price को मैंने select इसलिए किया है क्योंकि मैं चाहता हूं maximum price जो कि है 432 इस पे मेरा IPO apply हो, ज्यादा से ज्यादा chances अगर आपको IPO मिलने के चाहिए तो maximum यानि कि upper bank पे आप अपना IPO ज़रूर apply करें ये करते ही आप select करना है submit और उसके ब confirm पे क्लिक कर देना है और एक चोड़ा सा notice आया है जिसमें कहा गया है कि क्योंकि मैं दो बज़े के बाद apply कर रहा हूं तो मुझा मेरा जो IPO का application है वो अगले दिन्याने की कल सुबह हो जाएगा कोई problem नहीं आप सिर्फ okay पे click कीजिए एक OTP आयगा जिसे high end security password कहते हैं SBI में वो आपके registered mobile number पे आता है वो डाल दीजिया 8 digit का number होता है और डालते ही आप confirm करेंगे और confirm करते ही आपका application जा चुका है यह green tick जो है इसका मतलब है कि आपका request आपकी ओर से जा चुका है अगर आप ध्यान से देखेंगे तो actual amount थोड़ी कम दिख रही है क्यूंकि इस particular IPO का भ आपको discount मिल रहा है तो 12.330 पर ही आपका application जाएगा क्योंकि यह government company है तो कभी-कभी ऐसे discounts आपको मिल सकते हैं इसके बाद ही आप आगे चलके आप देखिए जब वो listing होगा और आपको message आ जाएगा जब आपके shares आपको मिलेंगे या refund मिलेंगे अगर आपको IPOs related कोई भी सकते हैं या फिर इसी वीडियो के comment के section में आप हम इसे सवाल बूच सकते हैं देखने के लिए धन्यवाद